दोस्तों नमस्कार, आ, मेरा नाम दुर्गेश मौर्य है और ये बहुत छोटी सी वीडियो बनेगी आपके लिए। आ, जब तक के लिए बने रहें इस चैनल पे। और मैं आपको बता दूं, आगे आने वाली वीडियो इस पे बहुत ही डिटेल वीडियो आएगी। और एक समस्या आ रही है किसान साथियों को, जो बीज अंकुरण में समस्या आ रही है। जीरे के किसान काफ़ी फ़ोन कर रहे हैं मेरे पास, और जिसके कारण उनको दिक्कत आ रही है कि बीज उगाव नहीं हो पा रहा है। और टोटली नए किसानों का फ़ोन आ रहा है। जो पहले से किसान हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको तरीका मालूम है, वो ऑलरेडी उसका प्रयोग कर रहे हैं और उनको समस्याएं नहीं आ रही हैं। जो नए साथी जो पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पे के माध्यम पे वीडियो देख रहे हैं और जीरा की खेती कर रहे हैं, तो डेफिनेटली हम उनको हेल्प करेंगे। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी आपको क्या करना है, अगर जीरा बो चुके हैं तो आपको इसके अंदर APSA अस्सी पानी देने से पहले डालना है। और दूसरी बात, अगर जीरा बोने वाले हैं, लेट वैरायटी अभी बो जीरा की बुआई अभी चल भी रही है, जो लेट लेट वैरायटी है, तो आप बीज का कैसे भी बीज उपचार करके कंपनी ने दिया हो आज, या फिर आप गोचर लाए या बाबिस्टीन लाए या कोई सी भी चीज़ें लेके आ रहे हैं, तो अगर आप बीज उपचार कर भी चुके हैं तो APSA अस्सी का एक अपना अलग बेनिफिट मिलता है। अगर बीज उपचार करते हैं तो कंपनी रिकमेंड नहीं करती है, बट एक किसान साथी और जो हमारा एक्सपीरियंस है और उससे हम बीज उपचारित करवाते हैं और अच्छा रिजल्ट आता है इसके अंदर। तो दोस्तों आपने आ, इस समस्या का हल जान लिया है। APSA अस्सी का अगर हम ज़मीन के ऊपर स्प्रे कर देते हैं, वो हम तरीका, बहुत सारे तरीके हैं ज़मीन में डालने के, तो उस तरीके से अगर करेंगे तो आपका जो बीज है वो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट उग जाएगा, है ना। और एक बात, सबसे ज़रूरी बात इस चीज़ का ध्यान रखने की है कि आप APSA अस्सी कहीं से नहीं मंगवाएंगे, आप APSA अस्सी मंगवाएंगे हमारी डायरेक्ट वेबसाइट से या फिर हमारे किसी एमवे डिस्ट्रीब्यूटर साथी से कहीं, क्योंकि मार्केट के अंदर नकली बहुत मिलती है, है ना। आप अभी असली यूज किया हुआ आपने हमसे मिला मिला करके डब्बा आ गया, दुकान के पास जाएंगे, दुकानदार सेम ऐसे ही स्पेलिंग मिस्टेक उस्टेक करके या फिर डिट्टो ही कॉपी बना करके आपको दो सौ रुपये सस्ते में भी दे सकता है, क्योंकि उसको नकली माल देना है, कुछ भी दे देगा आपको, ठीक है। तो कभी भी अगर दो सौ रुपये दो सौ रुपये महंगा भी मिलता है, डिलीवरी चार्ज भी अगर आपको देना पड़ता है, तो आप ओरिजिनल मंगवाइए, और ओरिजिनल मंगवाएंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा, है, है ना दोस्तों। और आप खुद कैसे मंगवा सकते हैं, वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, आप डायरेक्ट कैसे मंगवा सकते हैं। और नकली प्रोडक्ट कैसे आ रहे हैं, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, इस सब पे नकली प्रोडक्ट खूब धड़ल्ले के धड़ल्ले से मिल रहे हैं, तो आप वहां से ऑर्डर ना करें। हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, वहां से वेबसाइट करें, रजिस्टर्ड करके वेबसाइट करें, रजिस्टर्ड करके ऑर्डर करें। और कोई भी दिक्कत आती है तो या तो आप हमारे किसी भी एमवे डिस्ट्रीब्यूटर से ले सकते हैं या फिर हम उसमें आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो ज़्यादातर किसान साथियों को ये वीडियो भेजिए ताकि उनको बेनिफिट मिल सके कि उनका भी जीरा अच्छा हो जाए। जैसे आपका जीरा अच्छा हो चुका है तो आप उनको भी भेजिए कि उनका भी जीरे की खेती अच्छी हो जाए। यही हम भगवान से कामना करते हैं कि इस साल आपका जीरा पहले से भी अच्छा हो। Thank you दोस्तों, thank you.